दोस्तों, आज की हमारी चर्चा का विषय है मिर्च की खेती। मिर्च भारत के अनेक राज्यों में पहाड़ी व मैदानी क्षेत्रों में फल के लिए उगाई जाती है।
मिर्च जो है वो साल में दो बार हमारे यहाँ बोई जाती है।
जी। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Green TV में। मैं साबिता ठाकुर और आप देख रहे हैं बातें खेती की। दोस्तों, आज की हमारी चर्चा का विषय है मिर्च की खेती। मिर्च भारत के अनेक राज्यों में पहाड़ी व मैदानी क्षेत्रों में फल के लिए उगाई जाती है। देश में मिर्च का प्रयोग मसालों के रूप में किया जाता है। इसे सब्जियों और चटनियों में भी डालकर खाया जाता है। मिर्च में अनेक प्रकार के औषधीय गुण भी होते हैं। तो आइए इसी पर विस्तार से चर्चा करते हैं हमारे स्टूडियो में मौजूद डॉक्टर अवधेश चंद शुक्ला जी से। शुक्ला जी, आपका हमारे स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सर, सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूँगी, जैसे कि आज हम यहाँ पर एकत्रित हुए हैं मिर्च की खेती के बारे में चर्चा करने के लिए, तो सर मैं आपसे जानना चाहूँगी कि अगर कोई किसान मिर्च की खेती करता है, जब वो अपनी फसल लगाने जाता है तो सबसे पहले जो सबसे ज़रूरी चीज़ होती है वो होती है भूमि। तो सर वो कैसे भूमि का चुनाव करे?
देखिए, सबसे सर्वोत्तम भूमि जो होती है वो होती है इसके लिए बलुआ दोमट।
जी।
लेकिन हल्की मिट्टी भी अगर है, उसमें हमने अच्छी तरीके से जीवांशिक खादों का इस्तेमाल किया है तो उसमें भी हम कर सकते हैं और दोमट में भी कर सकते हैं।
जी। जी।
लेकिन परम आवश्यक जो बात है वो ये है कि जल निकास बहुत ही अच्छा होना चाहिए, खेत में पानी नहीं भरना चाहिए, क्योंकि यदि पानी भरेगा तो इसमें रोग लगने की संभावनाएँ बढ़ जाएंगी, इसलिए जल निकास बहुत अच्छा होना आवश्यक है।
हम्म हम्म। नहीं भरना चाहिए। होती है। होना चाहिए। तो इसी के साथ सर ये भी बता दीजिए कि भूमि की तैयारी कैसे की जाए?
अब देखिए, सबसे पहले जो हमने खेत का चुनाव किया है तो सबसे पहले मिट्टी पलटने वाले हल से हम एक गहरी जुताई करते हैं और गहरी जुताई करने के बाद तब हम ये देखते हैं कि हमारी मिट्टी में पर्याप्त मात्रा में नमी है अथवा नहीं।
जी। हम्म। जी। कि नहीं है।
अगर नमी है तब और नमी नहीं है तब, इसी समय हम 100 क्विंटल से लेकर के 150 क्विंटल गोबर की खाद खेत में बखेर देते हैं।
बिखेर देंगे। जी।
अब बखेर देने के बाद अगर नमी है तो तुरंत दूसरी जुताई कर देंगे और नमी नहीं है तो एक हम सिंचाई करेंगे और सिंचाई करने पर जब ओट आएगी तो ओट आने के बाद फिर हम दूसरी मिट्टी पलटने वाले हल से ही दूसरी जुताई कर देंगे।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। जुताई करेंगे। जी।
अब जो हम जुताई करेंगे तो हम आवश्यक है जैसे ही हमने जुताई की है तो हमको उस पर पाटा भी लगाना है।
हम्म। जी।
अब उसके बाद हम देसी हल से दो जुताई या तीन जुताई हाँ करके और पाटा लगाएंगे।
पाटा लगा देंगे करके। जी।
अगर देसी हल नहीं है, क्योंकि आजकल अब देसी हल बहुत कम है, तो हम गहरी जुताई हम कर सकते हैं हैरो से, और जो उथली जुताई देसी हल से हम करते हैं वो हम कल्टीवेटर से कर सकते हैं।
जी। अच्छा। हम्म हम्म।
लेकिन दोनों में ये आवश्यक है कि पाटा प्रत्येक अवस्था में लगाना जरूरी है।
जी। हम्म हम्म। ज़रूरी है। जी। तो सर इसी के साथ और भी मैं आपसे जानना चाहूँगी कि जब मिर्च की अ, किसान खेती करता है तो ज़रूरी होता है कि उसमें उपज कितनी अच्छी आ रही है और किसकी खेती करे जिससे अच्छी उपज आए और मुनाफा अच्छा हो। तो जब वो चुनाव करता है, प्रजातियों का चुनाव करता है, तो वो प्रजाति का चुनाव कैसे करे?
देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि प्रजाति का चुनाव करते समय उसे ये देखना चाहिए कि हमारी यूनिवर्सिटी ने निकाली है या किसी प्राइवेट कंपनी ने निकाली है या जो भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली जो पूरे भारतवर्ष के लिए प्रजातियों का निकालता है उसके द्वारा निकाली गई है।
जी। जी। निकालता है। जी।
तो ये इस पर निर्भर करता है।
हम्म हम्म।
अब उनके द्वारा जो निकाली हुई प्रजातियां हैं हमको उन्हीं का चुनाव करना चाहिए।
हम्म हम्म। करना चाहिए।
तो ऐसी अवस्था में अब देखिए, बात जब आती है मिर्च की खेती की, तो मिर्च की खेती में तीन बातें हैं।
हम्म। जी।
एक तो शिमला मिर्च भी आती है, दूसरी जो हरी मिर्च हमारी जो हम चटनी में भी इस्तेमाल करते हैं, सब्जी में भी काट के डालते हैं, हरी खाते भी हैं, ये इस तरीके से हो गई, जिसको बाद में अगर हम पका लेते हैं तो हमारी मसाले में काम आती है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। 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 जी।
और तीसरा एक वो मिर्च है जो हमारे अचार रखे जाते हैं, अचार के लिए जो लाल मिर्च होती है।
लाल मिर्च जो होती है। हम्म
तो इस तरीके से तीनों के लिए अलग ही अलग हमारी प्रजातियां हैं।
हम्म। जी।
तो हमारी जो शिमला मिर्च की जो प्रजाति है वो है कैलिफोर्निया बंडर और हाइब्रिड जाति में है पूसा दीप्ति।
प्रजातियाँ हैं।
ये दोनों प्रजातियां जो है बहुत ही अच्छी हैं।
अच्छा। हम्म हम्म।
उसके बाद हमारी जो मिर्च, जो हरी मिर्च है, उसमें पूसा सदाबहार
हम्म। अच्छा।
और पंत सी वन, ए पी छियालीस ए, पूसा ज्वाला और चंचल, ये वैरायटीज जो हैं ये हमारी हरी मिर्च की हैं, जो तीखी भी होती हैं और पकाने के बाद मसाला में हमारे काम आती हैं।
हम्म हम्म। जी। जी। हम्म हम्म। काम आती है।
उसके बाद जो हमारा अचार के लिए हम इस्तेमाल करते हैं वो एक वैरायटी आती है पेपरिका, और ये पेपरिका जो है वो इस सामान्य जो हमारी हरी मिर्च है उससे काफ़ी बड़ी होती है और पैदावार भी इसकी बहुत होती है।
हम्म। जी। हम्म हम्म। अधिक होती है।
तो ये जो प्रजातियां मैंने बताई हैं, इन्हीं प्रजातियों में से अगर चुनाव किया जाएगा तो एक तो लाभ ये होगा कि इसमें ये इस बात का भी ध्यान रखा जाता है कि इसमें रोग कम लगते हैं इन प्रजातियों में।
हम्म। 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 जी। जी।
तो विशेषकर इन्हीं प्रजातियों से खेती करना प्रारंभ करें।
जी बिल्कुल। तो इसी के साथ और भी मैं आपसे जानना चाहूँगी कि बीज की मात्रा कैसे रखी जाए?
देखिए, बहुत बीज इसका हल्का होता है, तो एक किलो से लेकर के एक दशमलव पाँच किलो का बीज एक हेक्टेयर के लिए पर्याप्त हो जाता है, जिसकी हम नर्सरी डालते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म। होता है। हम्म। जी।
और नर्सरी तैयार करने के बाद ही फिर हम रोपाई करते हैं, सीधा बीज नहीं बोया जाता।
जी। और सर इसके बीज का उपचार कैसे किया जाए?
देखिए, बीज के उपचार करने की जब बात आती है तो थीरम, कैप्टान,
जी। जी।
बावस्टीन, ये रसायन हैं और इन रसायनों को लेकर के और बीज का हम उपचार कर लेते हैं।
जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। उपचार कर सकते हैं।
तो अब जैसे एक किलो बीज हमको लिया है तो हम दो दशमलव पाँच ग्राम थीरम लिया और उससे उपचार कर लिया।
जी। जी। हम्म, हम्म।
अगर हमने कैप्टान लिया है तो दो ग्राम और बावस्टीन ली है तो डेढ़ ग्राम प्रति किलोग्राम बीज की दर से इसको उपचारित करते हैं।
जी। जी।
तो बीज को हल्का सा पहले हम वॉश कर लेते हैं, जैसे बाल को हम हल्का सा फुहारा मारते हैं, इसी तरीके से उस पर बीज पे फुहारा मार करके और उस पर फिर दवा डालते रहते हैं, तो वो दवा उस पर आराम से लग जाती है।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। आराम से लग जाती है। हम्म।
और उस लग जाने के बाद अगर हम बोते हैं तो हमारी फंगस का डेवलप होना बंद हो जाता है, क्योंकि फंगस डेवलप कब होती है? जैसे ही अंकुरण शुरू होता है वैसे ही फंगस जो है उस पर अपना प्रभाव डालना शुरू कर देती है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो ये दवा लगने होने की वजह से फंगस डिस्ट्रॉय हो जाती है, स्वस्थ रहता है।
डिस्ट्रॉय हो जाएगा और पौधा स्वस्थ हो जाता है। इस पे आगे भी आपसे जानेंगे। तो दोस्तों, हरी मिर्च एंटीऑक्सीडेंट का एक अच्छा माध्यम है। इसमें डाइटरी फाइबर्स प्रचुर मात्रा में होते हैं, जिससे पाचन क्रिया सुचारू रूप से बनी रहती है। इसी विषय पर आगे भी देंगे आपको जानकारी, लेकिन हमारे कार्यक्रम में फिलहाल वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का। मिलते हैं ब्रेक के बाद।
और बीज को छिड़कने के बाद फिर हम जो हमारी अलग से हमने जो और थोड़ी सी मिट्टी और गोबर की खाद मिला करके जो बचा रखी है उसको ऊपर से छिड़क करके ढक देंगे।
जी। हम्म, हम्म।
और ढकने के बाद अच्छा होगा कि थोड़ा पुआल से या गन्ने की पताई जो है पत्ती होती है उससे उसको ढक दें।
हम्म, हम्म। जी।
और जब तक उसमें अंकुरण ना हो जाए तब तक फुहारे से हल्का पानी देते रहें, सीधा पानी कभी ना दें।
हम्म, हम्म। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है बातें खेती की में। दोस्तों, मिर्च का उपयोग अनेक प्रकार के व्यंजनों में किया जाता है, इसलिए मिर्च की खपत बहुत ज़्यादा होती है। खपत ज़्यादा होने के कारण मिर्च बाजार में तेज़ी से बिकते हैं, जिसके कारण किसानों को बहुत फ़ायदा होता है। मिर्च की खेती करना इतना आसान है कि इसे साधारण किसान बेहद ही आसानी से कर सकता है और कम समय में, कम लागत में ज़्यादा मुनाफा कमा सकता है। और दोस्तों, हरी मिर्च को मूड बूस्टर के रूप में भी जाना जाता है। ये मस्तिष्क में एंडोर्फिन का संचार करती है, जिससे हमारा मूड काफ़ी हद तक खुशनुमा रहने में मदद मिलती है। तो शुक्ला जी, इस पे मैं आगे आपसे जानना चाहूँगी कि मिर्च की खेती के लिए हम नर्सरी कैसे लगाएं?
बहुत अच्छा प्रश्न आपने किया है, क्योंकि एक किलो से डेढ़ किलो बीज को एक हेक्टर के लिए हम तैयार करते हैं तो इतना हल्का ये बीज होता है कि अगर हमने नर्सरी तैयार करने में ज़रा सी भी लापरवाही हो गई, बीज कायदे से नहीं डाला गया, तो नर्सरी हमारी बेकार हो जाती है।
जी। हम्म। जी।
तो ऐसी अवस्था में हमें करना क्या है कि जितने बीच में हमें नर्सरी डालनी है तो विशेषकर उसकी चौड़ाई जो है एक मीटर रखें, इससे ज़्यादा चौड़ाई नहीं रखनी चाहिए।
हम्म हम्म।
लंबाई आवश्यकता अनुसार अपनी कर सकते हैं।
जी।
और दूसरी बात यह है कि सतह से कम से कम 10 सेंटीमीटर क्यारी ऊंची रहनी चाहिए, ताकि किसी वजह से भी बरसात हो जाए, कुछ हो जाए तो उसमें पानी ना भरे, पानी निकल जाए।
जी। हम्म। जी।
अब जब हमने ये क्यारी तैयार कर ली तो इस क्यारी में हमारी चाहे वो वर्मी कंपोस्ट हो, चाहे कंपोस्ट हो, चाहे गोबर की सड़ी हुई खाद हो, अच्छी तरीके से उस मिट्टी में मिला दिया। अब मिट्टी में मिलाने के बाद हम क्या करेंगे कि उस बीज को हम उसमें छिड़क देंगे।
हम्म। हम्म।
और बीज को छिड़कने के बाद फिर हम जो हमारी अलग से हमने जो और थोड़ी सी मिट्टी और गोबर की खाद मिला करके जो बचा रखी है उसको ऊपर से छिड़क करके ढक देंगे।
जी। हम्म।
और ढकने के बाद अच्छा होगा कि थोड़ा पुआल से या गन्ने की पताई जो है, पत्ती होती है, उससे उसको ढक दें।
हम्म। जी।
और जब तक उसमें अंकुरण ना हो जाए तब तक फुहारे से हल्का पानी देते रहें, सीधा पानी कभी ना दें, क्योंकि अगर हमने सीधा पानी अगर उसमें दिया तो इतना हल्का बीज होने के कारण एक जगह पर अगर जहाँ पर कहीं नीचा हो गया तो वहाँ पर जाके इकट्ठा हो जाएगा।
हम्म। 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 हम्म।
तो जब तक अंकुरण ना हो जाए तब तक हमको फुहारे से ही पानी देना है।
हम्म। हम्म। जी।
तो इस तरीके से ये हमारी नर्सरी तैयार हो जाती।
तैयार हो जाती है। आगे का जो हमारा प्रोसीजर है उसमें आता है रुपाई। तो सर इसके बाद रुपाई कैसे की जाए उसकी?
अब देखिए, जो हमने नर्सरी तैयार की है जिसमें हमने वहाँ से खरपतवार भी निकाल दिए हैं और कोई अगर रोगग्रसित हमारा पौधा है उसको भी हमने छांट दिया।
जी। हम्म। जी।
अब हमने स्वस्थ पौधे ले लिए और स्वस्थ नर्सरी के पौधों को लेकर के और हम एक परसेंट बावस्टीन का घोल बना लेते हैं।
हम्म। हम्म। जी।
और घोल बनाने के बाद वहाँ से नर्सरी से पौधों को ला करके उनकी जड़ों को उसमें डुबो देते हैं और एक घंटे तक वो डूबी हुई रखी रहती हैं।
जी। हम्म।
और उसके बाद जब वो डूबी हुई रखी होती है तो जो खेत हमने तैयार किया है, अब उस खेत में हमें करना क्या है, लाइन से लाइन की दूरी और पौधे से पौधे की दूरी का पूरा हिसाब लगाना है।
जी।
तो हम पहले लाइनें बना लेंगे और पौधे से पौधे की दूरी जो निर्धारित है उसके हिसाब से हम इसकी रोपाई करेंगे।
हम्म। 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 बुआई। जी।
तो रोपाई करते समय इस बात का ध्यान रखा जाएगा कि 40 से 60 सेंटीमीटर तो लाइन से लाइन की दूरी होनी चाहिए।
जी।
40 से 60 का मतलब ये है कि जो जैसे शिमला मिर्च है तो 60 सेंटीमीटर हो जाएगा, अगर हरी मिर्च है तो 40 सेंटीमीटर हो जाएगा।
जी। जी।
और इसी तरीके से पौधे से पौधे की दूरी जो है वो 30 से 45 सेंटीमीटर रखनी चाहिए, क्योंकि अगर हमने घना कर दिया तो फिर अच्छी तरीके से प्रकाश संश्लेषण की क्रिया और ये सब बाधित हो जाती हैं।
होनी चाहिए। जी। हम्म।
तो लाइन से लाइन की दूरी और पौधे से पौधे की दूरी का ध्यान रखना परम आवश्यक है।
हम्म। जी।
अब जैसे ही हम रोपाई करते हैं वैसे ही तुरंत पहली सिंचाई इसमें कर देना चाहिए, क्योंकि अगर हमने तुरंत पानी नहीं दिया तो इसकी जड़ें जो है मिट्टी नहीं पकड़ पाएंगी और पौधा सूखने लगेगा।
हम्म हम्म। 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 हम्म हम्म
तो इधर हम रोपाई करेंगे और दूसरी तरफ तुरंत सिंचाई कर देंगे।
कर देंगे। जी बिल्कुल। इसी के साथ मैं ये भी जानना चाहूँगी कि इसकी बुआई का क्या समय होता है?
देखिए, मिर्च जो है वो साल में दो बार हमारे यहाँ बोई जाती है।
जी।
एक हम बोते हैं जायद में, यानी फरवरी मार्च में, और दूसरी हमारी खरीफ में, यानी बरसात में।
जी। हम्म हम्म।
तो हम जो फरवरी मार्च में लगाते हैं वो हमारी जायद की फसल कहलाती है।
हम्म। जी।
उसमें भी हमें नर्सरी डाल करके और फरवरी मार्च में लगाना है।
हम्म हम्म।
और दूसरी जो हमारी जो है जुलाई में हम ज़्यादा से ज़्यादा हम बहुत अगर लेट हो जाएं तो पंद्रह अगस्त तक हमें हर हालत में लगा देना चाहिए।
हम्म। चाहिए।
वैसे तो ये पंद्रह जून से लेकर के पंद्रह जुलाई तक इसका उचित समय है।
रहता है। जी।
तो अब ये दोनों जो टाइम है ये बुवाई का उचित समय माना जाता है।
हम्म। समय है माना जाता है। तो सर इसके बाद मैं आपसे जानना चाहूँगी कि इनमें कौन-कौन से उर्वरकों का इस्तेमाल किया जाता है?
देखिए, जैसे हमने जब भूमि की तैयारी की थी तो भूमि की तैयारी में हमने बताया था कि सौ क्विंटल से डेढ़ सौ क्विंटल गोबर की खाद मिला करके और अच्छी तरीके से खेत में मिला दी गई थी।
जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
उसी समय हम क्या करेंगे कि मिर्च के लिए एक सौ बीस किलो नाइट्रोजन, पचास किलो फास्फेट और पचास किलो पोटास, ये रिकमेंड है।
जी। जी। पोटाश। जी।
तो हम करते क्या हैं कि जो एक सौ बीस किलो है उसमें से साठ किलो हम निकाल लेते हैं।
हम्म। निकाल देते हैं। जी।
अब साठ किलो नाइट्रोजन, पचास किलो फास्फेट और पचास किलो पोटास को जब खेत की तैयारी का अंतिम समय होता है, पाटा लगाने जा रहे होते हैं, उस वक्त खेत में छिड़क करके मिला देते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इस तरीके से ये हमारा फर्टिलाइज़र इस्तेमाल हो गया। अब जो साठ किलो बच रहा है उसको हम क्या करेंगे, फूल आने से पहले एक बार में अथवा दो बार में पंद्रह दिन के अंतराल पर इसका टॉप ड्रेसिंग कर देंगे और हर टॉप ड्रेसिंग के बाद सिंचाई कर देंगे।
हम्म। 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 जी। करते हैं। जी बिल्कुल। हरी मिर्च में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जिसकी वजह से शरीर बैक्टीरिया फ्री रहता है और ये इम्यून सिस्टम को भी मजबूत करने में हमारी मदद करता है। इसी विषय पर देंगे आपको और भी जानकारी, लेकिन फिलहाल हमारे कार्यक्रम में वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का। मिलते हैं ब्रेक के बाद।
निराई उस समय हम करते हैं कि जब हमारा कम से कम पहली निकाई गुड़ाई के पच्चीस दिन के बाद, यानी कहना चाहिए कि अगर हम जिस दिन रोपाई हमने की है उसके चालीस पैंतालीस दिन के अंतराल पर हम दूसरी निकाई गुड़ाई कर देते हैं।
हम्म हम्म। जी। कर देते हैं।
और इस बात का ध्यान रखें कि अगर मिट्टी हमारी हल्की है तो थोड़ी सी मिट्टी भी हम पौधे की जड़ पर चढ़ा दें।
हम्म हम्म। लगा।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है बातें खेती की में। दोस्तों, हम चर्चा कर रहे थे मिर्च की खेती के बारे में। शुक्ला जी, इसके बाद मैं आपसे जानना चाहूँगी कि मिर्च की खेती करते वक्त इसकी सिंचाई का क्या प्रावधान किया जाता है?
देखिए, जैसा मैंने बताया कि जैसे ही हमने रोपाई की है तो उस समय पहली सिंचाई अत्यंत आवश्यक है कि शीघ्रात शीघ्र तुरंत कर दी जाए।
जी। जी।
अब उसके बाद यह है कि अगर हमने लगाया है, जुलाई में लगाया है जा कर के, जुलाई की फसल खरीफ की फसल है, तो बरसात प्रारंभ हो जाती है।
हम्म हम्म जी। जी।
तो ऐसी दशा में अगर बरसात होती रहती है तो सिंचाई की कोई भी आवश्यकता नहीं है।
नहीं होती। जी।
अगर बरसात नहीं होती है और ये मालूम होता है कि हमारी ज़मीन सूख रही है तो हमको 10-15 दिन के अंतराल पर सिंचाई, हल्की सिंचाई कर देनी चाहिए।
हम्म कर लेनी चाहिए।
और जो हम फरवरी में करेंगे, फरवरी में अगर हम इसकी फसल करेंगे तो उस समय चूँकि फरवरी मार्च में बरसात के चांसेस नहीं रहते हैं, तो उस समय क्या करेंगे कि शुरू में जब टेम्परेचर नहीं बढ़ता है उस समय हम 10 दिन के अंतराल पर सिंचाई करेंगे।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन जैसे जैसे अप्रैल मई का महीना आना शुरू हो जाता है तो उस समय हम 4-5 दिन के अंतराल पर सिंचाई करते रहेंगे।
हम्म। करते रहेंगे।
ये परम आवश्यक है कि जैसे ही फूल आना शुरू हो जाए उसके बाद किसी भी दशा में खेत सूखा नहीं होना चाहिए, पर्याप्त मात्रा में नमी बनी रहनी चाहिए।
हम्म होनी चाहिए। जी, तो शुक्ला जी आगे मैं आपसे जानना चाहूँगी कि फसल तो हमारी खड़ी हो गई, लेकिन उसी के साथ में कुछ हमें जो नहीं चाहिए चीज़ें जैसे कि खरपतवार, वो भी उसके साथ लग जाते हैं, तो उनका निवारण कैसे किया जाए?
देखिए, दो तरीके हैं।
जी।
एक तो जो फसलें बोई जाती हैं उनमें रसायन पहले ही छिड़क दिया जाता है, और चूंकि हमने इसकी रोपाई की है तो रोपाई करने के बाद हम ये इसमें ये फ़ायदा होगा कि पंद्रह दिन का जैसे ही हमारी रोपाई का पौधा हो जाता है तो हम खुरपी की सहायता से इसमें एक निकाई गुड़ाई करा दें।
जी। हम्म। जी।
इससे दो फ़ायदे होते हैं।
हम्म।
एक तो हमारा जो वायु संचार है, मिट्टी भुरभुरी हो जाती है गुड़ाई होने से, तो वायु संचार होने से जड़ों का विकास बहुत अच्छा होता है।
हम्म हम्म हम्म।
जड़ों का विकास अच्छा होगा तो पोषक तत्व ज़्यादा से ज़्यादा जड़ें लेंगी और पौधे को देंगी तो पौधा का बढ़वार अच्छी होगी।
जी। जी।
दूसरे, जल धारण क्षमता, वाटर होल्डिंग कैपेसिटी, इसकी बढ़ जाती।
हम्म।
मिट्टी भुरभुरी में अगर पानी डाला जाए तो ज़्यादा पानी को शोषित कर लेती है।
हम्म
और जो जिस मिट्टी में जल धारण क्षमता अधिक होती है उसमें न्यूट्रिएंट्स होल्डिंग कैपेसिटी यानी पोषक तत्वों को अपने में रोके रहने की क्षमता भी बढ़ जाती है।
हम्म ज़्यादा होती है। जी।
तो ये पहली हम जो है खरपतवार भी हमारे नष्ट हो गए खरपतवार निकल गए, नहीं तो अगर पौधे की खुराक खाते वो।
हम्म, हम्म। जी। हम्म।
और दूसरे ये है कि उसी समय हमने टॉप ड्रेसिंग भी कर दी, गुड़ाई हमने की तो मिट्टी में वो हमारा पोषक तत्व भी मिट्टी में मिल गए जो उर्वरक हमने डाला था, और इस तरीके से ये सारे फायदे हमको हो जाते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म। जी।
तो पंद्रह दिन के अंतराल पर पहली गुड़ाई और निकाई कर देनी चाहिए।
कर लेनी। जी।
अब अगर ज़्यादा ही खरपतवार फिर दोबारा दिखाई देते हैं तो फिर दूसरी जो गुड़ाई हम निराई करेंगे तो वो निराई उस समय हम करते हैं कि जब हमारा कम से कम पहली निकाई गुड़ाई के 25 दिन के बाद, यानी कहना चाहिए कि अगर हम जिस दिन रोपाई हमने की है उसके 40-45 दिन के अंतराल पर हम दूसरी निकाई गुड़ाई कर देते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। जी।
और इस बात का ध्यान रखें कि अगर मिट्टी हमारी हल्की है तो थोड़ी सी मिट्टी भी हम पौधे की जड़ पर चढ़ा दें।
कर देते हैं। हम्म, हम्म। लगा। तो सर इसी के साथ जब पौधा हमारा बड़ा हो गया और अब उसमें हमने, अ, निकाई गुड़ाई भी कर दी उसकी, तो सबसे ज़्यादा ख़तरा जो होता है किसानों को होता है उसके रोग का। सर जब रोग लग जाते हैं फसल में तो उनसे नियंत्रण कैसे किया जाए, उनका निवारण कैसे किया जाए?
देखिए, एक तो मिर्च का जो सबसे बड़ा भयंकर रोग है वो आर्द्र गलन।
जी। जी।
इसमें पौधा ही, पौधा पूरा का पूरा पौधा ही गल जाता है।
अच्छा।
तो अब जब पूरा पौधा गल गया तो समझ लीजिए फसल ही हो गई।
फसल बर्बाद हो जाती है।
तो इसके लिए एक दवा आती है एप्रान एस डी थर्टी फाइव, और हम इसको करते क्या हैं कि दो ग्राम प्रति किलोग्राम से बीज को उपचारित करते हैं।
जी। जी। जी।
जहाँ पर इसकी की लगने की संभावना है वहाँ पर हम इसको ले लेते हैं।
हम्म, हम्म।
और जो हमने अगर बीज उपचार जो समय थीरम या कैप्टान या बावस्टीन से कर दिया है तो इस के लगने के चांसेस वैसे ही बहुत कम हो जाते हैं।
जी। हो जाते हैं। जी।
तो बीज उपचार करना इस बीमारी के लिए परम आवश्यक है।
जी।
उसके बाद दूसरी बीमारी आती है एंथ्रोज।
जी।
एंथ्रेनोज में क्या होता है कि एंथ्रेनोज ये एक ये फंगस डिजीज है। तो इसके लिए करते हैं डाइथेनियम 45 से एक रसायन आता है, और अगर डाइथेनियम 45 ना मिले तो बावस्टीन, ये भी फफूंदीनाशक है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
इसको हम क्या करेंगे, दो ग्राम प्रति लीटर के हिसाब से लेकर के और घोल बना लेंगे, और जितनी हमारे खेत है उसके हिसाब से इसकी मात्रा को कम हो ज़्यादा करके और इसका हम छिड़काव करेंगे।
हम्म। जी। जी। छिड़काव कर। जी।
तीसरा एक रोग है उकठा रोग।
जी।
उकठा रोग में क्या होता है कि जो एकदम पूरा का पूरा पेड़ जो है वो सिकुड़ने लगता है, उसका विकास कम हो जाता है और धीरे धीरे वो सूख जाता है।
जी। जी। जी।
तो ये भी वायरस से होता है। तो इसमें करना क्या है कि जैसे ही अगर जरा कहीं भी इसको दिखाई दे तो उस पेड़ को तुरंत उखाड़ करके और मिट्टी में कहीं जा कर के नीचे गाड़ दीजिए।
हम्म, हम्म। हम्म, जी।
और गाड़ने के बाद फिर इसमें जो है आप मेटासिस्टॉक्स एक दवा आती है, और मेटासिस्टॉक्स में आप डाइथेनियम पैंतालीस भी मिला लें।
जी। जी। हम्म, हम्म।
तो जो पॉइंट वन परसेंट तो मेटासिस्टाक्स होगा और पॉइंट टू परसेंट इसमें जो है डाइथेनियम पैंतालीस होगी।
जी। पैंतालीस।
दोनों को मिला करके हम इसका छिड़काव कर दें।
जी।
लेकिन जो पौधा ग्रसित हो गया है उस पौधे को निकाल ही दें तो ज़्यादा अच्छा है।
हम्म, हम्म। जी बिल्कुल। तो शुक्ला जी, जाते जाते इसी के साथ हमारे दर्शकों को ये भी बता दीजिए कि इस फसल की तुड़ाई कैसे की जाती है।
अब जैसे देखिए शिमला मिर्च है, तो शिमला मिर्च में बीज नहीं पड़ना चाहिए, उससे पहले ही तोड़ लेना चाहिए, तो मार्केट वैल्यू उसकी बढ़ी रहेगी।
जी। जी। बढ़ जाएगी।
अब हरी मिर्च में भी यही है कि हरी मिर्च को पकाते नहीं रहना चाहिए, जैसे हरी का मतलब ही हरी है, तब वो मार्केट में उसका पैसा मिलेगा।
हाँ। जी।
और अगर हमको इसके लिए पकाना है तो जब तक बिल्कुल हमारी लाल सुरख न हो जाए तब तक इसको हमें नहीं तोड़ना है।
जी। जी।
ऐसे ही पिपरका का है, पिपरका जैसे ही हमारी लाल होना शुरू होती है वैसे ही हम तोड़ लेते हैं अचार के लिए।
हम्म।
तो ये इस तरीके से तुड़ाई करते हैं।
जी। जी। और सर इसकी उपज?
अब देखिए उपज की जहाँ तक बात यह है कि उपज में हर वैरायटी की उपज अलग-अलग है।
जी। जी।
तो ये कुछ वैरायटी ऐसी हैं जो 200 से 300 क्विंटल तक हमको हरी दे देती हैं और कुछ ऐसी हैं जो नब्बे क्विंटल तक हमको देती हैं।
हम्म, हम्म।
जैसे छोटी मिर्च हमारी जो है, जो बहुत मिर्च तीखी होती है, जो खासकर हमारे उसमें मसाले में काम आती है, वो नब्बे क्विंटल पर हेक्टर देती है।
हम्म। जी। जी।
और ये हमारी पिपरका जो है वो पिपरका 200 से 250 क्विंटल पर हेक्टर दे देती है, पर हेक्टर हरी में।
पर हेक्टेयर दे देती है।
और सूखी जो हमारी मिर्च जब हमारी सूख जाती है तो 20 से 22 क्विंटल पर हेक्टर उपज देती
अच्छा। हम्म, हम्म। देती है। जी बिल्कुल। तो शुक्ला जी, आप हमारे स्टूडियो में आए और आपने हमारे दर्शकों को मिर्च की खेती से रिलेटेड इतनी अच्छी जानकारी दी जो उनके लिए बहुत फ़ायदेमंद होगी। इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
है। आपको भी धन्यवाद।
तो दोस्तों, लोग लाल मिर्च को सेहत के लिए अच्छा नहीं मानते हैं, लेकिन ब्रिटेन में हुए एक शोध के अनुसार लाल मिर्च शरीर में कैलोरी जलाने में मददगार साबित होती है और साथ ही लाल मिर्च में मौजूद कैप्साइसिन तत्व भूख को कम कर सकता है और कैलोरी को जलाते हुए एनर्जी के लेवल को बढ़ाता है। हमारे आज के एपिसोड में हमने आपको बताया कि विभिन्न प्रकार की मिर्चों की खेती कैसे की जाती है। मुझे उम्मीद है कि एपिसोड आपके लिए बेहद उपयोगी होगा। आज के हमारे एपिसोड में बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।